अवेयरनेस के नाम पर चीप पब्लिसिटी का स्टंट खेलने वाली Poonam Pandey के खिलाफ अब बहुत बड़ा Action लिया जाएगा। सही सुना आपने, Poonam Pandey ने कल एक चीप पब्लिसिटी स्टंट खेला जिसमें उन्होंने अपने मौत की झूठी खबरें फैलाई। हर तरफ यही चल रहा है कि Poonam Pandey ने Cervical Cancer के लिए कोई अवेयरनेस नहीं फैलाई है, उन्होंने सिर्फ एक पीआर स्टंट खेला है और ये उनकी पब्लिसिटी के लिए चीप निंजा टेक्निक थी और जिसके बाद उन्हें हर जगह ट्रोल किया जा रहा है, उनका मजाक उड़ रहा है। ऐसे में अब आपको बता दें कि उन पर बड़ा Action लिया जा रहा है। तो क्या है वो Action, चलिए आपको बताते हैं इस वीडियो में। दरअसल Poonam Pandey के खिलाफ अब एफआईआर दर्ज कर दी गई है। एक वकील जिनका नाम काशिफ बताया जा रहा है, उन्होंने Poonam Pandey और उनकी मैनेजर के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी है। इतना ही नहीं, और भी बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो Poonam Pandey के खिलाफ शिकायत दर्ज करवा रही हैं। ऐसे ही मुंबई की एक और ऑर्गेनाइजेशन ने, एआईसीडब्ल्यू ने यह फैसला लिया है कि Poonam Pandey के खिलाफ Action लिया जाए और उनके खिलाफ सरकार Action ले या पुलिस Action ले। उनके खिलाफ वैसे तो एफआईआर दर्ज करवाई जा चुकी है और उनकी मैनेजर भी इस चीज में फंस गई है। अब आप सोच रहे होंगे कि Poonam Pandey की मैनेजर क्यों फंस रही हैं। दरअसल Poonam Pandey के मैनेजर ने ही आपको बता दें कि इंस्टाग्राम पर पोस्ट की थी और उन्होंने ही कहा था मीडिया से कि हाँ, Poonam Pandey की डेथ हो चुकी है Cervical Cancer की वजह से, जिसकी वजह से Poonam Pandey तो फंस ही गई हैं, अब उनकी मैनेजर या कहें उनके मैनेजर भी फंसते हुए नजर आ रहे हैं। ये अभी तक नहीं पता कि उनके मैनेजर है कौन, लेकिन अगर Poonam Pandey फंसेंगी इस केस में तो उनके मैनेजर भी अब फंसने वाले हैं। आपको बता दें, फ्राइडे को दोपहर 11-12 बजे के आसपास एक खबर आई थी कि Poonam Pandey की Cervical Cancer से डेथ हो गई है और फिर हर कोई बहुत ज्यादा परेशान था, इमोशनल था कि अचानक जो लड़की दो दिन पहले तक पार्टी कर रही थी वो एकदम से इस दुनिया को अलविदा कह गई। हर कोई हैरान और परेशान था, लेकिन इस बीच Poonam Pandey की मौत पर एक क्वेश्चन मार्क बना हुआ था। और अगले दिन फिर Poonam Pandey आती हैं और इंस्टाग्राम पर कहती हैं वो तो जिंदा है। उन्होंने भाई सबकी इंटेंशन से खेला। हर तरफ सोशल मीडिया पर केवल यही बात चल रही थी कि Poonam Pandey ने लोगों की इंटेंशंस के साथ खेला। बहुत बड़े-बड़े डायरेक्टर से लेकर एक्टर्स भी अब Poonam Pandey के खिलाफ बोल रहे हैं। सबका यही कहना है कि उन्होंने Cervical Cancer का मजाक बनाया, अवेयरनेस फैलाने के और भी बहुत तरीके होते हैं, लेकिन उन्होंने केवल पीआर स्टंट खेला, उन्होंने पब्लिसिटी के लिए सब किया। Poonam Pandey ने पहली बार पब्लिसिटी के लिए चीप हरकतें नहीं की, वो पहले भी कई बार ऐसी हरकतें करती आई हैं। एक बार उन्होंने 2011 के वर्ल्ड कप में यह तक कह दिया था कि अगर भारत वर्ल्ड कप जीत जाता है तो मैं अपने सभी कपड़े उतार दूंगी, जिसके बाद से हर कोई उन्हें ट्रोल ही करता रहता है। जिस वक्त उन्होंने कपड़े उतारने की बात कही थी वो महज 18 साल की थी, लेकिन अब उन्होंने फिर एक बार बड़ा पब्लिसिटी स्टंट खेला और इस स्टंट में उन्होंने सभी के इंटेंशंस के साथ खेला।
अगर ये स्टंट उन तक सीमित होता तो बात समझ आती, लेकिन इस बार तो उन्होंने सभी हदें पार कर दी और उन्होंने पब्लिसिटी स्टंट के नाम पर सभी के इमोशंस के साथ खेला और Cervical Cancer का तो मजाक बना दिया। ये सभी वो बातें हैं जो सोशल मीडिया पर Poonam Pandey के खिलाफ चल रही हैं। लेकिन आपको बता दें, लोगों में गुस्सा इतना है कि अब उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज करवा दी गई है और अब आगे देखना होगा कि उनके खिलाफ क्या कोई बड़ा Action लिया जाएगा या नहीं। लेकिन इस खबर पर आपका क्या मानना है, क्या Poonam Pandey पर बड़ा Action लिया जाना चाहिए या नहीं, या सोशल मीडिया पर ऐसी झूठी खबरें फैलाने के लिए कोई बड़ा Action होना चाहिए या नहीं? आप हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह जुड़े रहिए NewsBook के साथ।